नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। SSC की जेई की तैयारी कर रहे सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत अधिक खुशी का एक न्यूज़ है और आप सभी लोग इस न्यूज़ तरीके से समझिएगा कि जो जेई का एग्ज़ाम हुआ था उसका Final Result क्या हो चुका है, जारी हो चुका है। अब देखेंगे कि देखिए जाने Category-wise Marks, यानी किस कैटेगरी के कितने मार्क्स हैं और जो टॉप कैंडिडेट्स हैं उसके कितने मार्क्स हैं और आप इस कैटेगरी में यानी इस जॉब प्रोफाइल में किस स्टैंड पर है, तो ये सारी जानकारी आज आपको इस छोटी सी वीडियो में मिलेगी। समय बहुत कम है आप लोगों के पास, इसलिए जल्दी से एक वीडियो देख लीजिएगा और आपको पता पड़ जाएगा। जिनके भी आपके कॉन्टैक्ट्स में जो लोग जेई की तैयारी कर रहे हो आप उनको बता भी सकते हैं SSC je का Final Result आउट हो चुका है। ठीक है, जनरली लोगों को मालूम चल ही जाना चाहिए। देखिए सबसे पहले स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आपको मालूम है SSC ही ये परीक्षा कराता है, है ना। तो आपको ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है SSC की साइट पर जाकर मिल भी जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा समझते हैं। देखिए इसमें अगर हम बात करें तो पेपर वन है जिसमें जूनियर इंजीनियर सिविल मैकेनिकल है ना, उसके लिए आपको क्या हुआ था, एक पेपर हुआ 2022 में जिसका रिजल्ट आया था 18/1/2023 को, यानी जनवरी को। ठीक है, तो डिस्क्रिप्टिव पेपर हुआ था 26 फरवरी 2023 को, उसके अकॉर्डिंग जो रिजल्ट है वो आ गया। ठीक है, आइए थोड़ी सी बात करते हैं। देखिए वैकेंसी कितनी अवेलेबल थी और कितने लोगों ने वहां पर क्वालिफाई किया है। अगर बात करें हम ईडब्ल्यूएस की तो दो सौ चौंसठ वैकेंसी थी, दो सौ चौंसठ लोगों ने पास किया। एससी में चार सौ चवालीस, चार सौ चवालीस लोगों ने ही पास किया है। एसटी में एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे, ओबीसी पाँच सौ बयासी वैकेंसी थी, लेकिन पाँच सौ तिरासी कैंडिडेट्स क्या हुए हैं, पास हुए हैं, यानी एक कैंडिडेट्स को उन्होंने अभी एक्स्ट्रा रखा है। इसी प्रकार यूआर की बात करें तो तेरह सौ नौ वैकेंसी थी, जिसमें से तेरह सौ आठ वैकेंसी जो हमारी वैकेंसी है वो फिल हो गई है। इसमें एक वैकेंसी कम है तो हो सकता है यहाँ से चेंजेस कर दिए जाएं। टोटल जो वैकेंसी की बात करें तो सत्ताईस सौ अट्ठानवे वैकेंसी थी, सत्ताईस सौ अट्ठानवे वैकेंसी ही क्या हुई, फिल हुई है। ठीक है, अब अगर हम बात करें तो Category-wise जो रिजल्ट आया वो एक बार सभी लोग गौर से देखिएगा कितना किसका रिजल्ट गया है। ठीक है, जल्दी से समझ लेते हैं इस रिजल्ट को। देखिए अगर ये आपके जो डिपार्टमेंटल कोड होते हैं, जैसे आपको मैकेनिकल का अलग कोड है, सिविल का अलग कोड है, इलेक्ट्रिकल का अलग कोड है, तो ये कोड वाइज वैकेंसी है। कोड आप चाहें तो चेक कर लीजिएगा, कोड बाद में इन्होंने नोटिफिकेशन में कोड को भी बता रखा है, मैं आपको भी बता दूंगा। ठीक है, तो एक बार जल्दी से देख लेते हैं। अगर हम एम की बात करें तो एससी में दो वैकेंसी थी, तीन सौ उन्नीस जिसकी कट ऑफ गई। ठीक है, पेपर सेकंड में मार्क्स दो सौ छः है, जो जिनका सिलेक्शन हुआ है बीस दो दो हज़ार तीन उनकी डेट ऑफ बर्थ है। ठीक है, इसी प्रकार अगर हम बात करें यूआर की चार वैकेंसी थी, तीन सौ तैंतालीस मार्क्स हैं। एन का तीन सौ पैंतालीस है यूआर का, यानी अगर यूआर की वैकेंसी की हम लोग कट ऑफ की बात करें तो दो सौ पैंतालीस और दो तो दो सौ तैंतालीस गई है एन और एम कैटेगरी।
इसी प्रकार अगर बी कैटेगरी की बात करें उन्नीस, उनतीस, है ना, और बी कैटेगरी में यूआर की जो कट ऑफ है वो कितनी है, 82 है। मैक्सिमम मार्क्स जो टोटल मार्क्स है तीन सौ छप्पन है। डिस्क्रिप्टिव में मार्क्स कितने हैं हमारे, डिस्क्रिप्टिव की देखें 213, 8 3 8 उन्नीस सौ बानवे, ठीक है। अगर आप गौर से और थोड़ी चीज़ों को समझेंगे तो एक बार देख लीजिए, यहाँ पर सारी कैटेगरी वाइज कट ऑफ आपकी यहाँ पर लिखी हुई है। मेरी सभी को एक ही एडवाइस है कि आप सभी लोग अपनी अपनी कैटेगरी वाइज और डिपार्टमेंटल पोस्ट वाइज, है ना, जो आप जिस आप पोस्ट पर आते हैं उसका कोड चेक करके आप अपनी वैकेंसी को देख सकते हैं कि आपका रिजल्ट आया नहीं। अगर आप लोगों में से जितने भी लोग पास हुए एग्जाम में तो कमेंट सेक्शन में नाम अवश्य बताइएगा और मैं मिलूंगा आपसे फिर किसी ना किसी क्लास में। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।